Hello friends, welcome to our channel youth pharmacy. दोस्तों, आज के वीडियो में अपन बात करने वाले हैं लिम्सी टेबलेट के बारे में। वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे कि लिम्सी टेबलेट होती क्या है, इसकी प्राइस क्या होती है, इस टेबलेट के क्या क्या यूज़ होते हैं, किस किस काम में इसको यूज़ किया जाता है, इसको यूज़ करने का तरीका क्या होता है, इसकी डोज क्या रहती है, यानी कि इसको कैसे यूज़ करना है, कितनी डोज इसकी लेनी है, कितने दिन तक इसको यूज़ करना है, और जानेंगे इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन, यानी कि इस टेबलेट को लेते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो ये सब कुछ अपन इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, लिम्सी जो टेबलेट होती है ये एक विटामिन सी का सप्लीमेंट यानी कि एक source होता है। विटामिन सी की कमी को पूरा करने के लिए इसका यूज़ करते हैं, क्योंकि ये वाटर सोल्यूबल होता है तो <clears throat> हमें डेली विटामिन सी की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि जो विटामिन सी अपन लेते हैं वो बॉडी में यूज़ होने के बाद यूरिन के थ्रू बाहर निकल जाता है। तो इस तरह से हमें डेली विटामिन सी की रिक्वायरमेंट होती है। इसके अलावा लोग तरह तरह के कामों के लिए भी इसका यूज़ करते हैं, तो इसी के बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों, लिम्सी जो होती है टेबलेट फॉर्म में हमें मिलती है। इसकी एक स्ट्रिप में पंद्रह टेबलेट रहती है, जिनकी प्राइस बीस से बाईस रुपये के आसपास रहती है। इसे एबोट फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। ये च्यूएबल टेबलेट होती है, यानी कि इसको चबा के अपन ले सकते हैं और बिना पानी के इसे चबा के आप इसे यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे इसके बेसिक यूज़, यानी कि इस टेबलेट का यूज़ कहाँ कहाँ किया जाता है, किस किस चीज़ में इसका यूज़ किया जाता है। तो फर्स्ट है scurvy के ट्रीटमेंट में। scurvy क्या होता है? गम से रिलेटेड एक डिजीज़ होती है, जिसके अंदर अगर विटामिन सी की कमी हो जाती है तो गम से ब्लड आने लगता है, तो इसके ट्रीटमेंट में लिम्सी टेबलेट का यूज़ किया जाता है। इसके अलावा एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी की ये टेबलेट होती है, यानी कि बॉडी की जो बॉडी ऑक्सीडाइज होने लगती है, यानी कि बुढ़ापा आने लगता है, रिंकल्स आने लगती है, झुर्रियाँ पड़ने लगती है शरीर पर, तो उसके ट्रीटमेंट में इसका यूज़ किया जाता है। इसी के अलावा इम्यूनिटी बूस्टर, ये एज ए इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए यूज़ करते हैं, घावों को जल्दी भरने के लिए, wound healing, treat skin tissue, यानी कि जो ड्राई स्किन हो जाती है उसकी टिश्यूज़ को ठीक करने के लिए इस टेबलेट का यूज़ करते हैं। इसके अलावा रिमूव फ्री रेडिकल्स, यानी कि बॉडी के अंदर से जो फ्री रेडिकल्स होते हैं उनको रिमूव करने के लिए इसका यूज़ करते हैं। स्किन को सॉफ्ट बनाने के लिए, स्किन की जो डैमेज टिश्यूज़ होते हैं, सेल्स होते हैं, उनको रिमूव करने के लिए और रिंकल्स यानी झुर्रियाँ हटाने के लिए। तो इस तरह से इस टेबलेट के मल्टीपल यूज़ होते हैं। दोस्तों, ये ओनली स्किन को हाइड्रेट करता है, इससे मतलब थोड़ा बहुत ग्लो आ सकता है, बाकी ये कोई गोरा करने के लिए यूज़ नहीं करते। फेयरनेस क्रीम इसको, फेयरनेस के लिए इसको यूज़ नहीं करते। काफ़ी लोग बोलते हैं कि लिम्सी का यूज़ करने से स्किन ग्लो हो जाती है। हाँ, वो हल्की ग्लो हो सकती है, लेकिन इसको फेयरनेस के तौर पर अपन यूज़ नहीं कर सकते, ना ही डॉक्टर इसे एज ए फेयरनेस सजेस्ट करते हैं। ये ओनली एक न्यूट्रास्यूटिकल है, एक हेल्थ सप्लीमेंट है, विटामिन सी का source है, सिंथेटिक source. आगे बात करेंगे विटामिन सी के कौन कौन से source है जो नेचुरल है, जिनको यूज़ करके अपन विटामिन सी की कमी को पूरा कर सकते हैं। तो आप सिट्रस फ्रूट्स या सब्जियां जो भी है उनके अंदर विटामिन सी होता है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आंवला हो गया, लेमन हो गया, आलू हो गया, ब्रोकली है, ऑरेंज है, और भी जो अदर है <clears throat> fruits है, स्ट्रॉबेरी हो गया, ये सब चीज़ें यूज़ करके विटामिन सी की कमी को पूरा किया जा सकता है। पर आज के इस बिजी लाइफ स्टाइल होने के कारण लोग ये सब डेली नहीं खा पाते हैं, तो सिंथेटिक सिंथेटिकली ये टेबलेट फॉर्म में हमें मिल जाता है एज ए लिम्सी के रूप में। तो limcee tablet से विटामिन सी की कमी को पूरा किया जा सकता है। बात करेंगे इसकी डोज़ की। डोज से पहले अपन जानेंगे इसके जो पैकिंग आती है उस पर अपने को क्या क्या इस एक टेबलेट में मिलता है। इसमें मिलता है अपने को एस्कॉर्बिक एसिड हंड्रेड एम जी और सोडियम एस्कॉर्बेट 450 एम जी, यानी कि एक टेबलेट जो रहती है उसमें 500 सौ एम जी vitamin c या एस्कॉर्बिक एसिड अपन बोल सकते हैं, वो उसके अंदर प्रेजेंट रहता है। और इस टेबलेट को जनरली ओडी यूज़ किया जाता है, यानी कि दिन में एक टेबलेट रहती है, और कभी-कभी बीडी यानी कि सुबह और शाम भी यूज़ कर सकते हैं। और इस टेबलेट को ज़रूरत पड़ने पर ही यूज़ करना चाहिए, ऐसे नहीं कि आप जब मन कर जब मन मर्जी आए तभी इसका यूज़ करें, जब रिक्वायरमेंट हो बॉडी में तब यूज़ करें। अगर एक्सेस में यूज़ करते हैं तो इससे साइड इफ़ेक्ट्स ज़रूर होंगे। बात करेंगे इसकी डोज की, तो इसमें अपने को 60 से 120 एम जी की डेली रिक्वायरमेंट होती है, यानी कि बच्चों में लेकर एडल्ट्स में, ओल्ड एज में, ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स, इनमें सब में अलग अलग क्राइटेरिया रहता है, किसी में कम तो किसी में ज़्यादा। तो एवरेज माने तो 60 से 120 एम जी के बीच में हमें डेली विटामिन सी की रिक्वायरमेंट होती है। और बात करें इसके मैक्सिमम डोज की, तो इस टेबलेट की मैक्सिमम डोज पर डे 2000 एम जी तक रह सकती है, यानी कि एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा चार टेबलेट ले सकते हैं। चार टेबलेट से अगर ज़्यादा कोई यूज़ करता है तो उसके हार्मफुल साइड इफ़ेक्ट्स ज़रूर होंगे। बात करें इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन की, तो कॉन्ट्राइंडिकेशन में अगर किसी को किडनी स्टोन है, किडनी से रिलेटेड डिजीज़ है, तो उनको विटामिन सी यानी कि लिम्सी की टेबलेट यूज़ नहीं करनी है। इसके अलावा कोई डायबिटिक पेशेंट है उनको भी ये टेबलेट नहीं लेनी है, क्योंकि इसमें शुगर प्रेजेंट रहेगी। और प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स डॉक्टर की सलाह पर डॉक्टर से कंसल्ट करके ये टेबलेट यूज़ कर सकती है, क्योंकि विटामिन सी है, इतना कोई नुकसान नहीं करेगी, लेकिन ओवरडोज इसकी नुकसान करेगी।
आगे बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट्स, यानी कि इस टेबलेट के साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकते हैं। अगर किसी को इस टेबलेट से एलर्जी है या फिर उसने ओवरडोज ली है तभी इस टेबलेट के साइड इफ़ेक्ट्स दिखने को मिलेंगे, अदरवाइज़ ऐसे कोई साइड इफ़ेक्ट्स इस टेबलेट के होते नहीं हैं। तो ओवरडोज होने पर क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं? वॉमिटिंग हो सकती है, डायरिया हो सकता है, एब्डोमिनल पेन हो सकता है और चेस्ट पेन। ये कुछ हल्के से या फिर कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स है जो इस टेबलेट को लेने के बाद हो सकते हैं। तो दोस्तों ये थी लिम्सी टेबलेट से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। वीडियो के अंदर आप अपन ने बात करी इस टेबलेट के यूज़ की, विटामिन सी के source की और इस टेबलेट को कैसे लिया जाता है उसके बारे में अपन ने जाना। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। धन्यवाद।